नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online study with DK में। आज हम बात करेंगे हिंदी सब्जेक्ट की और आज हिंदी सब्जेक्ट में आज का जो टॉपिक होगा वो मॉक टेस्ट पर आधारित होगा। आज आपको मिलने वाले हैं टॉप 50 क्वेश्चन जो कि आपके सभी एग्जामों की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है, अंत तक देखना है, क्योंकि आज का जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाला है, बहुत हेल्पफुल होने वाला है। सभी एग्ज़ाम जो आपके REET and all TET exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला। तो फटाफट बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है यामा के रचनाकार का क्या नाम है? सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा, अज्ञेय या फिर दिनकर। तो आपको यहाँ पे बता दें कि यामा के जो रचनाकार हैं वो महादेवी वर्मा थी, यानी कि जो दूसरा वाला ऑप्शन है वो बिल्कुल यहाँ पे अपना एकदम सही होगा। आगे देखिए, निराला का उपनाम क्या है? सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यानंद या फिर गजानन माधव मुक्तिबोध, बद्री नारायण चौधरी का या फिर सूर्यकांत त्रिपाठी का। तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो ये निराला उपनाम है ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। आगे देखिए, हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग माना जाता है आदिकाल को, भक्तिकाल को, रीतिकाल को या फिर आधुनिक काल को। तो यहाँ पे आपको बता दें हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग जो माना जाता है वो माना जाता है भक्ति काल को, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे अपना सही होगा। आगे देखिए, पद्मावत में किस हिंदू राजा की कथा का वर्णन है? पृथ्वीराज चौहान का, भीसल देव का, हर्षवर्धन का या फिर राजा रत्नसेन का। तो यहाँ पे आपको बता दें कि पद्मावत में जिस हिंदू राजा की कथा का वर्णन था उस हिंदू राजा का नाम था राजा रत्नसेन, यानी कि चौथा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल अपना सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा छायावादी कवि नहीं है? ऐसे कौन से कवि है जो छायावादी कवि नहीं है? सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, मुक्तिबोध या फिर महादेवी वर्मा। तो यहाँ पे आपको बता दें छायावादी कवि नहीं है वो है मुक्तिबोध, गजानन माधव मुक्तिबोध। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा वो बिल्कुल यहाँ पे अपना सही होगा। आगे देखिए, मेला आंचल किसका उपन्यास है? अज्ञेय का, प्रेमचंद का, अमृतलाल नागर का या फिर फणीश्वर नाथ रेणु का। तो यहाँ पे आपको बता दें कि मेला आंचल जो है वो फणीश्वर नाथ रेणु का उपन्यास है। तो यहाँ पे जो चौथा वाला ऑप्शन होगा बिल्कुल अपना एकदम सही होगा। आगे देखिए, शांत रस का स्थायी भाव क्या है? रति, शोक, निर्वेद या फिर विस्मय। आपको यहाँ पे बता दें कि हर एग्जाम में रस से रिलेटेड एक क्वेश्चन जरूर आता है, चाहे रस के स्थायी भाव पूछ लें या फिर रस की संख्या पूछ लें या फिर रस स्थायी भाव से रस का नाम पूछ लें। तो आपको यहाँ पे बता दें शांत रस जो है उसका जो स्थायी भाव होगा वो होगा निर्वेद, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे अपना एकदम सही होगा। रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं भरत मुनि, कुंतक, वामन या फिर क्षेमेंद्र। तो यहाँ पे आपको बता दें रीति संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं वो आचार्य वामन को माना गया है। यहाँ पे तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही होगा। रीति संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं वो हैं आचार्य वामन। तो यहाँ पे तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल एकदम अपना सही होगा। आगे देखिए, जो जो पटु झटकती हटती हस्ती नचावती नैन, त्योतो निपट उदारहूँ फगुआ दैत वने ना। पंक्ति में कौन सा अनुभाव है? वाचिक अनुभाव, मानसिक अनुभाव, कायिक अनुभाव या फिर सात्विक अनुभाव। तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो ये पंक्ति है इसमें मानसिक अनुभाव यानी कि आपका सॉरी कायिक अनुभाव यानी कि दूसरा वाला तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे सही है। यहाँ पे ऑप्शन का जो क्रम है वो यहाँ पे ऊपर नीचे हो गया है, तो आपको ध्यान देना है सिर्फ ऑप्शन पर। कायिक अनुभाव इसका जो है राइट ऑप्शन होगा। आगे देखिए, रज्जब अली खां के गुरु थे नानक थे, दादू दयाल थे, मलूक दास थे या फिर धन्ना थे। तो यहाँ पे आपको बता दें रज्जब अली खां के जो गुरु थे वो यहाँ पे थे दादू दयाल सिंह। तो यहाँ पे दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, तुलसीदास कृत विनय पत्रिका रचित है। तुलसीदास कृत विनय पत्रिका जो है वो किसके द्वारा रची गई है? ब्रजभाषा में, सॉरी किस कौन सी भाषा में रची गई है? ब्रजभाषा में, अवधी में, खड़ी बोली में या फिर वैदिक संस्कृत में। तो तुलसीकृत विनय जो पत्रिका है वो रची गई है ब्रज भाषा में, यानी कि आपका पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल एकदम अपना सही होगा। आगे देखिए, किंकर्त किंकर्तव्य विमूढ़ शब्द का सही अर्थ क्या है? जिसे अपने कर्तव्य का बोध ना हो, जिसे यह न सूझ पड़े कि अब क्या करना चाहिए, जो कर्तव्य के प्रति सचेत हो या फिर जो कर्तव्य से विमुक्त हो। तो किंकर्तव्य किंकर्तव्य विमूढ़ का जो शब्द का जो सही अर्थ है वो यहाँ पे आपका होगा जिसे यह सूझ ना पड़े कि आगे क्या करना चाहिए, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे एकदम अपना सही होगा। आगे देखिए, अंत्यज शब्द का सही अर्थ क्या है? जो जन्म से अपंग हो, जो जन्म के उपरांत त्याग दिया गया हो, जिसका जन्म निम्न यानी अछूत वर्ग में हुआ हो, या फिर जो जन्म से कुरूप हो। अंत्यज जो शब्द है उसका सही अर्थ यहाँ पे क्या है? उसका जो सही अर्थ है वो है जिसका जन्म निम्न यानी अछूत वर्ग में हुआ है उसे अंत्यज कहा जाता है। तो यहाँ पे जो तीसरा वाला ऑप्शन है बिल्कुल सही है। आगे देखिए, बहुज्ञ शब्द का सही अर्थ क्या है? बहुज्ञ शब्द है उसका सही अर्थ क्या है? जो बहुत जानकार हो, जानने की इच्छा रखने वाला हो, जो अध्ययनशील हो या जो कम जानता हो। तो यहाँ पे बहुज्ञ का शब्द का जो सही अर्थ है उसे कहते हैं जो बहुत जानकार हो, यानी पहला वाला जो ऑप्शन है बिल्कुल यहाँ पे अपना एकदम सही होगा। आगे देखिए, तर्कस का पर्यायवाची शब्द क्या है? तर्कस किसका पर्यायवाची है या फिर तर्कस का पर्यायवाची शब्द निम्न चार ऑप्शनों में से कौन सा है? तीर को तर्कस बोलते हैं या फिर धनुष को या फिर प्रत्यंचा को या फिर निषक को। तो यहाँ पे आपको बता दें तर्कस जो शब्द है उसका जो पर्यायवाची है वो है निषक। यहाँ पे चौथा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, स्त्री का पर्यायवाची शब्द नहीं है, चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा शब्द है जो स्त्री का पर्यायवाची नहीं है? तरुणी, ललाम, प्रमदा या फिर ललना। तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो ललमा ललाम जो शब्द है वो स्त्री का पर्यायवाची नहीं है, यानी कि आपका दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे एकदम अपना सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में यथाविधि का सही समास कौन सा है? अवयवी भाव, तत्पुरुष, कर्मधारय या फिर बहुव्रीहि समास। काफी सरल क्वेश्चन है लेकिन काफी बार इसको पूछा गया है, इसलिए इस, इस वीडियो में इसको शामिल किया गया है कि यथाविधि का सही समास कौन सा है। तो यहाँ पे आपको बता दें यथाविधि का सही समास है अवयवी भाव समास, यानी कि पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, हंस पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? मुंबई से, बनारस से, दिल्ली से या फिर जयपुर से। तो यहाँ पे आपको बता दें कि हंस जो पत्रिका है उसका जो प्रकाशन हुआ वो हुआ बनारस से, यानी दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में टिक कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हंस पत्रिका का प्रकाशन हुआ बनारस से। आगे देखिए, रिपोर्ताज किस भाषा का शब्द है? फ्रांसीसी, अंग्रेजी, पुर्तगाली या फिर जापानी। तो यहाँ पे आपको बता दें रिपोर्ताज जो शब्द है वो फ्रांसीसी भाषा का शब्द है, यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल अपना एकदम सही होगा। आगे देखिए, विद्यालय निक्सा नदी अस्ति में कौन सी विभक्ति है? द्वितीय विभक्ति, तृतीया, चतुर्थी या फिर पंचमी। तो विद्यालय निक्सा नदी अस्ति यानी विद्यालय के समीप जो है नदी है, तो यहाँ से विद्यालय निक्सा नदी अस्ति में कौन सी विभक्ति है? तो यहाँ पे आपको बता दें कि विद्यालय में निक्सा नदी अस्ति में द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी या फिर पंचमी विभक्ति है, तो इसमें है अपनी द्वितीय विभक्ति, यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे अपना सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित पंक्तियों में किस रस का निरूपण हुआ है? एक और अजगरही लखी, एक और मृगराय, बिकल बटोही बीच ही परियो मूर्छा खाए। इस जो पंक्ति है इन पंक्ति में कौन सा रस है? भयानक रस, अद्भुत रस, हास्य रस या फिर बीभत्स रस। तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो ये पंक्ति है इसमें भयानक रस है यहाँ पे, क्योंकि एक और अजगरही लखी, एक और मृग राय, बिकल बटोही बीच में परियो मूर्छा खाए, यहाँ पे भय उत्पन्न हुआ है, तो यहाँ पे हुआ भयानक रस, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल अपना एकदम सही होगा। आगे देखिए, उच्चारण शब्द में उपसर्ग कौन सा है? उ है, उच है, उत है या फिर उच्च है। तो यहाँ पे आपको बता दें उच्चारण जो शब्द है उसमें जो उपसर्ग है वो है अपना उत उपसर्ग, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल एकदम सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित की सही वर्तनी होगी, अनुसंगिक, अनुसंगिक या फिर अनुसंगिक या फिर अनुसंगिक। सही वर्तनी यहाँ पे अपने को इसमें ढूंढना है या फिर सही वर्तनी को यहाँ पे पहचानना है। तो कौन सी वर्तनी जो सही होगी यहाँ पे अपने को उसको पहचानना है। तो सही वर्तनी जो होगी वो होगी अपनी अनुसंगिक, यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल अपना सही होगा। आगे देखिए, कृति शब्द का निर्माण किस प्रत्यय के योग से हुआ है? ता से या फिर तिन से या फिर तव्य से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको यहाँ पे बता दें कृति शब्द का निर्माण जिस प्रत्यय से हुआ है उस प्रत्यय को कहते हैं तिन, यानी कि आपका दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे सही होगा। आगे देखिए, कौरवी किस बोली को कहते हैं? मारवाड़ी को, खड़ी बोली को, अवधी को या फिर छत्तीसगढ़ी को। ऐसी कौन सी बोली है जिसे कौरवी के नाम से भी जाना जाता है? तो वो है आपकी खड़ी बोली। खड़ी बोली को कौरवी बोली के नाम से भी जाना जाता है। आगे देखिए, मैं जो नया ग्रंथ विलोकता हूँ भाता मुझे सो नव मित्र सा है, देखूं उसे मैं नित बार बार मानो मिला मित्र मुझे पुराना। उपयुक्त वाक्यांश में प्रयुक्त काव्य गुण का नाम अपने को पहचानना है। तो कौन से काव्य गुण है? प्रसाद है, ओज है, माधुर्य है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बता दें जो ये पंक्ति है इसमें प्रसाद गुण जो है, प्रसाद गुण है। उपयुक्त वाक्यांश में कौन से काव्य गुण है? तो उसमें प्रसाद काव्य गुण, यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल अपना एकदम सही होगा। आगे देखिए, पर्णकुटी शब्द का समास है। पर्णकुटी शब्द में कौन सा समास है? तत्व पुरुष, द्वंद्व समास, कर्मधारय या फिर बहुव्रीहि समास। तो आपको यहाँ पे बता दें पर्णकुटी जो शब्द है उसमें तत्व पुरुष समास, यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, निम्न में कौन सा अत शब्द का विलोम है? जो अत शब्द है इसका विलोम चार ऑप्शन में से कौन सा है? इति है, आदि है, अंत है या फिर प्रारंभ है। तो यहाँ पे आपको बता दें अत शब्द का जो विलोम होगा वो होगा इति। इति यानी होता है शुरू। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शाश्वत शब्द का विलोम है? मृत्यु, मृतर्य, मतर्य या फिर नश्वर या फिर क्षणिक। तो यहाँ पे आपको बता दें शाश्वत जो शब्द है उसका जो विलोम शब्द होगा वो होगा आपका क्षणिक, यानी कि आपका चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल एकदम सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? उच्चल है या फिर उच्छृंख, उच्छृंखल या फिर उच्छृंखल या फिर उच्छृंखल। तो यहाँ पे आपको बता दें शुद्ध वर्तनी यहाँ पे आपको देखना है, लेकिन ऑप्शन में यहाँ पे सभी ऑप्शन सेम दिए गए हैं, तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो चौथा वाला ऑप्शन है वो यहाँ पे राइट होगा और ये सभी क्यों है, क्या है, सेम है, तो अपने को यहाँ पे इन सभी को सही करना है। आगे देखिए, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है ज्योत्सना, ज्योत्सना, ज्योत्सना या फिर ज्योत्सना। तो यहाँ पे शुद्ध वर्तनी वाला शब्द अपने को यहाँ पे पहचानना है। तो शुद्ध वर्तनी वाला जो शब्द है वो है पहला वाला ज्योत्सना, यानी कि पहला वाला जो शब्द है बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है सादृश्य, सदृश, सदृश्य या फिर सादृश्य। तो यहाँ पे आपको देखना है शुद्ध वर्तनी वाला जो शब्द है इन चार ऑप्शन में से वो है सादृश्य, यानी कि आपका दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, गोद में लड़का शहर में ढिंडोरा मुहावरा का सही अर्थ क्या है? तो यहाँ पे आपको गोद में लड़का या फिर पड़ोस में लड़का और शहर में ढिंडोरा, इस प्रकार से भी इस मुहावरे को पूछा जाता है। तो यहाँ पे छोटे शिशु को तलाशना, अत्यधिक शरारती बालक, पास में वस्तु रहते हुए चारों ओर खोजना, छोटे बालक की प्रशंसा करना। तो यहाँ पे तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा, पास में वस्तु के रहते हुए भी चारों ओर को खोजना, तो उसे कहते हैं गोद में लड़का या फिर पड़ोस में लड़का शहर में ढिंडोरा, दोनों प्रकार से इस मुहावरे को पूछा जाता है। तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, संकल्प शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? संधन कल्प, साधन ना धन कल्प, संधन कल्प, समधन कल्प। तो यहाँ पे संकल्प शब्द का सही संधि विच्छेद जो होगा वो होगा अपना समधन कल्प। आगे देखिए, निम्नलिखित में द्वंद्व समास का शब्द है या फिर द्वंद्व समास का उदाहरण है। आजकल, रातों रात, दिन दिन, वीर पुरुष। तो यहाँ पे आपको बता दें द्वंद्व समास का जो उदाहरण है वो है आज कल, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, और औ किस प्रकार के वर्ण है? तालव्य है, मूर्धन्य है, दंतोष्ठ है या फिर कंठोस्थ है। तो यहाँ पे आपको बता दें ओ और औ जो वर्ण है वो है आपके कंठोस्थ, यानी कि चौथा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, रंगमंच पर पर्दे के पीछे का जो स्थान होता है वो क्या कहलाता है? पृष्ठमंच, दर्शक दीर्घा, कलाकार दीर्घा या फिर नेपथ्य। तो यहाँ पे आपको बता दें रंगमंच पर पर्दे के पीछे का जो स्थान है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है आपका नेपथ्य, यानी कि आपका तीसरा वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। सा वाला ऑप्शन नेपथ्य जो है वो आपका बिल्कुल सही होगा। चौथा ऑप्शन है, क्रम आगे पीछे हो गए हैं तो आपको सिर्फ ऑप्शन पर ध्यान देना है कि रंगमंच पर पर्दे के पीछे का जो स्थान है उसे नेपथ्य कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन पे ध्यान देना है, सा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, आलवार भक्तों की संख्या कितनी मानी गई है? आलवार भक्तों की जो संख्या है बीस है, तेरह है, बारह है या फिर तेरह है या फिर चौदह भी इसे अपन यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको देखना है कि आलवार भक्तों की संख्या बीस है, तेरह है, बारह है या फिर चौदह है। तो यहाँ पे आपको बता दें कि आलवार भक्तों की जो संख्या है वो यहाँ पे मानी गई है बारह, यानी कि आपका तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे सही होगा। आलवार भक्तों की संख्या मानी गई है बारह। आगे देखिए, अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या होगा? विस्मय, क्रोध, उत्साह या फिर जुगुप्सा। तो यहाँ पे आपको बता दें अद्भुत जो रस है उसका जो स्थायी भाव होगा वो होगा विस्मय, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, कांधा का तत्सम क्या है? स्कंद है, स्कंद है, स्कांधा है या फिर कंदु है। तो यहाँ पे आपको बता दें कंधे का जो तत्सम शब्द है वो यहाँ पे होगा स्कंद, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित पंक्ति में कौन सा अलंकार है? नाक का मोती अधर की कांति से बीज द्राणिम का समझ कर भ्रांति से देख कर सहसा हुआ सुख मौन है, सोचता है अन्य सुख वह कौन है। जो ये पंक्ति है इसमें कौन सा अलंकार है? संदेह है, भ्रांतिमान प्रतीप है या फिर निदर्शना। तो यहाँ पे आपको बता दें उस जो पंक्ति है उसमें भ्रांतिमान अलंकार है, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल अपना यहाँ पे सही होगा। आगे देखिए, निम्नलिखित पंक्ति में कौन सा अलंकार है? एक म्यान में दो तलवारें कभी नहीं रह सकती है, किस और किसी और पर प्रेम नारिया पति का क्या सह सकती है। तो यहाँ पे दृष्टांत अलंकार, समासोक्ति, विभावना या फिर विरोधाभास। तो यहाँ पे आपको बता दें कि जो ये पंक्ति है इसमें दृष्टांत अलंकार यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, गणेशाय नमः में प्रयुक्त विभक्ति कौन सी है? प्रथमा, द्वितीय, चतुर्थी या फिर पंचम। तो यहाँ पे आपको बता दें गणेशाय नमः में चतुर्थी विभक्ति है, यानी तीसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, खग कुल कुल खग कुल कुल सा बोल रहा कुल कुल शब्दों में अलंकार है, यमक, श्लेष, उपमा या फिर रूपक। तो यहाँ पे जो अलंकार है वो है अपना श्लेष अलंकार, यानी दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, मुमुक्ष का सही अर्थ क्या है? मरणासन, मुक्ति की इच्छा करने वाला, मृत्यु से डरने वाला या फिर बार बार मरने वाला। तो यहाँ पे आपको बता दें मुमुक्ष का जो सही अर्थ है वो है यहाँ पे मुक्ति की इच्छा करने वाला, यानी दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। कृतघ्न का सही अर्थ क्या है? जालसाज, षड्यंत्रकारी, कृपालु, जो किए गए उपकार को ना मानता हो। तो यहाँ पे आपको बता दें कृतघ्न का जो सही अर्थ है वो है जो किए गए उपकार को ना मानने वाला हो उसे कृतघ्न कहा जाता है। चलिए आगे देखिए, कठिन वाक्य का प्रेत कौन सा कवि है? ध्यान देना है, कठिन काव्य का, सॉरी, कठिन काव्य का प्रेत कौन से कवि को कहा जाता है? केशवदास को, कबीरदास को, बिहारी को या फिर मतीराम को? तो यहाँ पे आपको बता दें कठिन काव्य का जो प्रेत है वो कहा जाता है केशवदास जी को। यानी पहला वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, एकांकी के जन्मदाता कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, जयशंकर प्रसाद, धर्मवीर भारती या फिर सेठ गोविंद दास। तो यहाँ पे आपको बता दें एकांकी के जो जन्मदाता हैं वो है आपके जयशंकर प्रसाद, यानी दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही होगा। आगे देखिए, मीराबाई ने किस भाव से कृष्ण की उपासना की है? माधुर्य, वात्सल्य, दास या फिर सख्य। तो मीराबाई ने किस भाव से कृष्ण की उपासना की है? तो वो है माधुर्य भाव से, यानी पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार इसे पूछा भी गया है। इस प्रकार यहाँ पे आपके आज के टॉप 50 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम की दृष्टि से। तो आपने वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी इसी प्रकार के वीडियो हम आप लोगों तक पहुंचाते रहेंगे। बस कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।